दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा मोबाइल स्क्रीन पर बार बार ऐड आना कैसे बंद करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आ जाना है। सेटिंग में आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी ऐप्स, इसे ओपन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर ऊपर में एक सेटिंग मिलेगी ऐप मैनेजमेंट या ऐप लिस्ट या मैनेज ऐप, इस तरह से आपको यहाँ पर तीनों में से एक सेटिंग मिल जाएगी या आपके मोबाइल की सभी ऐप्स आपको यहाँ पर दिखाई देगी। मेरे फ़ोन में यहाँ पर ऐप मैनेजमेंट पर मैं क्लिक करूंगा तो मेरे मोबाइल की सभी ऐप्स यहाँ पर दिखाई देगी, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, एक ऐप ढूंढना है जिसका नाम भी नहीं है और जिसका लोगो भी नहीं है। आपके फ़ोन में जाने अनजाने में गलती से आपने एक मालवेयर ऐप डाउनलोड कर लिया है और वही ऐप दोस्तों आपको बार बार ऐड दिखा रही है। अब वो ऐप दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई देगी, लेकिन आपको बहुत ही ध्यान से देखना होगा, बहुत ही बारीकी से देखना होगा, तो वो ऐप आपको यहाँ पर दिखाई देगी। आप देखेंगे यहाँ पर एयरटेल का ऐप है, उसका नाम भी लिखा हुआ है और लोगो भी है, लेकिन उसके ऊपर में दोस्तों एक ऐप है। आप देखेंगे व्हाइट स्क्रीन है मेरे मोबाइल की, तो व्हाइट लोगो है उस ऐप का, तो दिखाई नहीं दे रहा है, सिर्फ यहाँ पर एरो दिखाई दे रहा है। आप देखेंगे तो यही दोस्तों वो ऐप है जो आपको बार बार ऐड दिखा रहा है। अगर आपको इस तरह से दोस्तों ऐप नहीं मिल रहा है तो फिर आपको एक ट्रिक लगाना है। आपको क्या करना है, नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करना है। यहाँ पर आपको डार्क मोड या डार्क थीम का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आप ढूंढेंगे तो आपको मिल जाएगा। आपको इसे ऑन कर लेना है, यानी कि आपको अपने मोबाइल पर डार्क थीम को अप्लाई कर देना है। इसके बाद आपको सेटिंग में आना है, यहाँ पर ऐप मैनेजमेंट में आना है। तो दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर ऐप का लोगो दिखाई दे रहा है, व्हाइट कलर का है, लेकिन इसका कोई नाम नहीं है। यही ऐप दोस्तों गलती से आपके फोन में डाउनलोड हो गया है और ये आपको ऐड दिखा रहा है। इसे आपको डिलीट करना होगा, आपको इस पर क्लिक करना है, ये ओपन हो जाएगा इस तरह से। सबसे पहले आपको क्या करना है, स्टोरेज यूजेज में आना है। इसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, क्लियर डेटा कर देना है, आपको इसे डिलीट कर देना है, यानी कि पूरे डेटे को क्लियर कर देना है। इसके बाद यहां से आपको बैक आना है, यहां पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा अनइंस्टॉल, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहां पर ओके पर क्लिक करना है, तो ऐप दोस्तों आपके फोन से डिलीट हो जाएगा। ये ऐप डिलीट हो गया है लेकिन पूरी तरह से नहीं हुआ है, आपको बैक आना है। ये ऐप आपके फोन में डाउनलोड हुआ है तो आपको फाइल मैनेजर में भी दिखाई देगा, वहां से भी आपको इसे डिलीट करना है। फाइल मैनेजर को ओपन करना है। इसके बाद यहां पर आपको ऐप्स पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहां पर ऊपर में आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, ऐप इंस्टॉल फाइल्स APK, आपको इसमें आना है तो ये ऐप आपको दिखाई देगा। आप देखेंगे आपको इस पर लॉन्ग प्रेस करना है, ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, मूव टू ट्रैश पर क्लिक कर देना है और आपको इसे डिलीट कर देना है। ये डिलीट हो गया। ये ऐप ही दोस्तों मेन रीजन है जिसकी वजह से डिस्प्ले पर बार बार ऐड दिखाई देती है। ये ऐप को डिलीट करने के बाद आपके मोबाइल पर कोई भी ऐड नहीं आएगी। मैं आपको दो सेटिंग और बता देता हूं। आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। इसके बाद ऊपर में आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। यहां पर मैं डार्क थीम को बंद कर देता हूं ताकि आपको अच्छी तरह से सेटिंग दिखाई दे।
यहाँ पर दोस्तों आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है क्रोम ब्राउजर में। इसके बाद यहाँ पर आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको साइट सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग ढूंढना है। सेटिंग का नाम क्या है, पॉपअप एंड रीडायरेक्ट। आपको इस सेटिंग को ओपन करना है और ये सेटिंग ऑन है, आपको इसे ऑफ कर देना है। इसके बाद बैक आना है। अब यहीं पर दोस्तों नीचे में आपको एक और सेटिंग मिलेगी, एड्स। ये वाली सेटिंग आपको ओपन करना है, इसे भी आपको बंद कर देना है। बस ये तीन काम आपको अपने एंड्रॉइड फोन में कर लेना है। इसके बाद आपके mobile में हमेशा के लिए ऐड बंद हो जाएगी, ब्लॉक हो जाएगी। इसके बाद कभी भी आपको ऐड दिखाई नहीं देगी। अगर आपको ये video थोड़ा सा भी पसंद आया है तो video को लाइक कर देना और शेयर कर देना उन लोगों को जिनके mobile पर बार-बार ऐड आ रही है, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना।